Hello everyone and welcome back to UGC NET Mentor. I hope you all are doing well. Guys, आज की वीडियो बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है बिकॉज आप यहाँ पर जितने भी कैंडिडेट्स हैं सब लोग पोस्ट ग्रेजुएट हैं और पोस्ट ग्रेजुएशन के बेस पे अगर कहीं जॉब निकलती तो मैंने कहा था मैं आपको बताऊंगा। दिस इज द अपॉर्चुनिटी जिसमें जिसका क्या फायदा एडवांटेज ले सकते हैं। यहाँ पे आपको कोई भी नेट की रिक्वायरमेंट नहीं है, नहीं ना ही आपको पीएचडी की रिक्वायरमेंट है। अगर आप किसी भी स्ट्रीम से पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। ग्रेड ए लेवल की पोस्ट है आपकी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर। तो चलिए समझते हैं। मेक श्योर कि आप इस वीडियो को एंड तक देखें ताकि आपको हर चीज अच्छे से समझ में आ जाए। ऐसी अपॉर्चुनिटी बहुत कम आती है ईयर में और ये अपॉर्चुनिटी आई है तो इसको कंप्लीट समझ लो। मैं आपको हर चीज बताऊंगा, एप्लीकेशन कैसे डालना है, इसका सिलेबस क्या रहने वाला है, एग्जाम कैसे होगा, कहाँ से पढ़ना है, कैसे प्रिपरेशन करनी है। मैं आपको कंप्लीट गाइड आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। सो मेक श्योर आप इस वीडियो को तसल्ली से आठ दस मिनट की वीडियो रहेगी, कंप्लीट वीडियो देख लीजिए ताकि आपको हर चीज अच्छे से समझ में आ जाए, कोई मन में डाउट ना रहे। और उसके बाद भी कोई डाउट हो तो कमेंट कर देना वीडियो के नीचे, मैं कमेंट का रिप्लाई करके बता दूंगा। गाइस, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि मैं इस चैनल पे आपको UGC NET से रिलेटेड सारी अपडेट देता रहता हूं। साथ ही किसी कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफेसर, असिस्टेंट रजिस्ट्रार या पीएचडी एडमिशन के फॉर्म निकलते हैं तो इस सभी से रिलेटेड अपडेट आपको यहाँ पे मिलते रहते हैं। सो गाइस, मेक श्योर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आपको अपकमिंग वीडियोस के सभी नोटिफिकेशन मिलते रहें। चलिए गाइस, डायरेक्टली चलते हैं हम लोग नोटिफिकेशन पे। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, ये ग्रेड ए लेवल की पोस्ट है जो कि ऑफिसर ए ग्रेड लेवल की जो पोस्ट होती है वो मैं उनकी बात कर रहा हूँ। यहाँ पर जनरल पोस्ट जो है वो अनरिजर्व कैटेगरी की 32 पोस्ट है, काफी अच्छी खासी पोस्ट है बिकॉज इतनी पोस्ट नहीं आती है। ओबीसी में 22 पोस्ट है, एससी की 11, एसटी की 7, ईडब्ल्यूएस की 8 और टोटल जो है वो 80 पोस्ट है। अब यहाँ पर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, that is master degree in any discipline. अगर आप किसी भी डिसिप्लिन से पास आउट हैं, चाहे आपने एमए किया है, एमकॉम किया है, एमएससी किया है, कुछ भी किया है, कोई भी स्ट्रीम से आप पास आउट पास आउट है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। बैचलर डिग्री है अगर आपकी लॉ में, अगर आपने एलएलबी किया हुआ है तो आप ओनली एलएलबी के बेस पे भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। बैचलर डिग्री है आपकी इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, या अगर आप सीए हो, चार्टर्ड अकाउंटेंट, सीएफए हो, सीएस हो, सीडब्ल्यूए हो तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइज अब मैं बता दूं कि जो आपकी जनरल पोस्ट है इसकी आपकी टोटल 80 वैकेंसी है। जनरल पोस्ट के अलावा आपकी यहाँ पर लीगल पोस्ट है, लीगल में टोटल 16 वैकेंसी है जिसमें 11 जनरल की है। इसमें अगर आपने बैचलर डिग्री कर रखी है लॉ में तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर गाइस मैं बता दूं कि एक सिंगल पर्सन जैसे जिसने एलएलबी कर रखी है वो मोर देन टू पोस्ट में भी अप्लाई कर सकता है, वो यहाँ भी अप्लाई कर सकता है, वो जनरल में भी अप्लाई कर सकता है। तो एक से ज्यादा पोस्ट के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हो यहाँ पर।
इसके अलावा गाइस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की यहाँ पर पोस्ट है लाइक ट्वेल्व पोस्ट है आपकी यहाँ पर टोटल पाँच इस, इस तरीके से डिवाइड कर रखा है इन्होंने। बैचलर डिग्री होनी चाहिए आपकी कंप्यूटर साइंस में लाइक एमसीए अगर आपने कर रखा है तो कर सकते हो, या आप अपने इलेक्ट्रिकल या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट से हो तो कर सकते हो। मतलब कहने का कि आप इंजीनियरिंग या कंप्यूटर साइंस डिपार्टमेंट से होनी चाहिए। रिसर्च में यहाँ पर टोटल जो है फोर अनरिजर्व कैटेगरी की टोटल जो है आई थिंक छह या सात वैकेंसी है। मास्टर डिग्री होनी चाहिए आपकी स्टेटिस्टिक्स में या फिर इकोनॉमिक्स में या फिर मास्टर ऑफ कॉमर्स एमकॉम होना चाहिए आपका, एमबीए होना चाहिए, मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन तो भी आप अप्लाई कर सकते हो रिसर्च में, फाइनेंस में फील्ड में। इकोनॉमेट्रिक्स अगर आपने कर रखी है मास्टर डिग्री तो आप कर सकते हो। तो आप यहाँ पर रिसर्च में भी कर सकते हो, जनरल जो मैंने पहली पोस्ट बताई थी आप वहां पे भी अप्लाई कर सकते हो। मोर देन टू पोस्ट में आप अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा गाइस यहाँ पर ऑफिशियल लैंग्वेज है जिसमें अगर आपकी मास्टर डिग्री है हिंदी में तो आप अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा अगर मास्टर डिग्री अगर आपकी संस्कृत में, इंग्लिश में, इकोनॉमिक्स, कॉमर्स इसमें है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, बट आपके पास हिंदी एज ए सब्जेक्ट होना चाहिए। तो यहाँ पर दो पोस्ट हैं जनरल की, टोटल तीन पोस्ट अवेलेबल है यहाँ पर। इसके अलावा गाइस और भी जो पोस्ट मैं आपको बता देता हूँ कौन कौन सी है। अच्छा, टोटल इतनी पोस्ट है। तो अब मैं बता दूं गाइस जो पोस्ट आई है वो आई है आपकी securities exchange board of India से, SEBI से पोस्ट आई है। और SEBI जो है आप सभी को पता है, आप सभी लोग यहाँ पर पढ़े लिखे हैं कि जो SEBI है वो एक रेगुलेटरी बॉडी है जो कि स्टॉक मार्केट में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से जो है एज एन इन्वेस्टर का की देखरेख करती है और कोई भी फ्रॉड ना करे इन्वेस्टर्स के साथ, इसलिए एज इन मतलब रेगुलेटरी बॉडी है। अब यहाँ पर मैं एक एग्जांपल लेके बताता हूँ, जितनी जितनी भी इंडिया में बैंकें हैं उन बैंकों की देखभाल कौन करता है? आरबीआई, की कोई गड़बड़ ना करे, रेगुलेशन कैसे करनी है, तो बैंकों की देखभाल आरबीआई करता है। ऐसे ही सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज मार्केट की जो देखभाल करती है body, that is SEBI, securities and exchange board of India. तो अभी जो SEBI है वो आपकी एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के थ्रू बनाई गई थी, स्टैट्यूटरी बॉडी है, establish by government of India. तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू स्टैब्लिश की गई है, कंप्लीटली गवर्नमेंट है ये, एक परसेंट भी प्राइवेट नहीं है, कंप्लीटली गवर्नमेंट है। और यहाँ पर जो पोस्ट निकली है वो कंप्लीटली ए ग्रेड वाली पोस्ट है। मैं उसके बारे में बताऊंगा। पहले मैं बता दूं कि फॉर्म फिलिंग की लास्ट डेट क्या है। तो जो फॉर्म फिलिंग है वो पांच जनवरी से लेकर के चौबीस जनवरी तक चल रही है। यहाँ पर डेट जो है वो बढ़ सकती है, मतलब लिखा हुआ है इंपॉर्टेंट डेट जो है वो चेंज हो सकती है अकॉर्डिंग टू कोरोना। यहाँ पे चेंज लिखा हुआ है ना, तो कोरोना की वजह से डेट एक्सटेंड भी हो सकती है, बिकॉज हो सकता है कि कई जगह प्रॉब्लम हो जाए, लोग फॉर्म फिल ना कर पाए। तो अगर लगा इन्हें कि डेट एक्सटेंड करनी चाहिए तो हो सकता है कि चौबीस जनवरी के बाद भी जो डेट है वो एक्सटेंड कर दी जाए कर दी जाए। तो आप लोग अगर इस वीडियो को तेईस से चौबीस जनवरी को देख रहे हो तो आप एक बार चेक कर लेना, शायद जो डेट है वो एक्सटेंड हो चुकी हो, क्योंकि यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि जो डेट है वो एक्सटेंड हो सकती है, चेंज हो सकती है डेट, ठीक है, अकॉर्डिंग टू नीड। अगर SEBI को लगा कि बढ़ानी चाहिए तो बढ़ा सकते हैं वो। इसके अलावा गाइस मैं बता दूं कि यहाँ पर अगर डेट एक्सटेंड होती है तो हर चीज की डेट एक्सटेंड होगी, लाइक जो आपका एग्जामिनेशन होगा उसकी डेट भी एक्सटेंड होगी।
दस बीस फरवरी जो डेट है अभी यहाँ पर डाल रखी है, बट कोरोना की वजह से मुझे नहीं लगता कि अभी एग्जाम होगा। डेट एक्सटेंड हंड्रेड परसेंट होगी। ये जो एग्जाम है वो मार्च या अप्रैल में जाके हो सक-, होगा, क्योंकि अभी क्या है पूरे ऑल ओवर इंडिया ही जो केसेस बढ़ते जा रहे हैं, तो आपके पास अच्छा खासा टाइम रहने वाला है, क्योंकि इस बार ना आपके पास अच्छा मौका रहेगा, क्योंकि ऐसे एग्जाम में टाइम नहीं मिलता आपको पढ़ने का। जैसे फॉर्म निकलते हैं पंद्रह से बीस दिन या एक महीने बाद आपका एग्जाम कंडक्ट करा दिया जाता है, लेकिन अभी क्या है कोरोना की वजह से एग्जाम कंडक्ट नहीं हो सकता, तो आपके पास मुझे लगता है कि दो से तीन महीना आपके पास आराम से रहेगा पढ़ने का, और इससे अच्छा मौका नहीं हो सकता कि मास्टर डिग्री जो आपने कर रखी है उसका आप इससे ज्यादा कहीं बेटर यूज नहीं कर सकते कि, कि ओनली मास्टर डिग्री के बेस पे आपको ए ग्रेड लेवल की जॉब मिल रही है डायरेक्ट। तो यहाँ पर एग्जाम होगा आपका प्रिलिमिनरी एग्जाम फेज वन, फिर आपका मेन एग्जाम होगा फेज टू का एग्जाम जो कि मार्च की डेट आ रखी है बीस मार्च की, और उसके बाद आपका जो आईटी वाले बच्चे हैं आईटी फील्ड के, उनका बीस मार्च को नहीं बल्कि उनका तीस अप्रैल, तीन अप्रैल को होगा, उनका एग्जाम अलग से कंडक्ट किया जाएगा। और जो फेज थ्री होगा दैट विल बी इंटरव्यू, और यहाँ पर डेट जो है वो बता दी जाएगी। तो पंद्रह परसेंट की वेटेज है इंटरव्यू की, और इनका जो मिक्स करके जो डेट रहेगा वो पचासी परसेंट की वेटेज रहेगी। तो यहाँ पर इस तरीके से वेटेज रहने वाली है। तो ज्यादा ज्यादा वेटेज नहीं है इंटरव्यू की, क्योंकि इंटरव्यू की जब ज्यादा वेटेज होती है तो ये बार अंदर से सेटिंग हो जाती है कि भाई सेटिंग्स करा देते हैं लोग कि भाई हमारा क्वालिफाई करवा दो, हम, हम आपको पैसे खिला देंगे लाख दो लाख पांच लाख दे करके, जब इंटरव्यू में ज्यादा वेटेज रहती है। बट यहाँ पर इंटरव्यू की ज्यादा वेटेज ही नहीं है, पंद्रह परसेंट की वेटेज है, पचासी परसेंट की रिटर्न की वेटेज है। तो अगर आप अच्छे से पढ़ते हो, मेहनत करके एग्जाम देते हो और यहाँ पर रिटर्न में अगर आप अच्छे मार्क्स लेकर के आते हो तो 99% चांस है गाइस कि आपका एग्जाम हो, आपका हो जाएगा। बिकॉज आप इतने भी नालायक बच्चे तो हो नहीं सकते कि इंटरव्यू में बिल्कुल ही एक दो परसेंट लेकर के आओ। एटलीस्ट अगर आपने आठ से दस परसेंट भी स्कोर कर दिया इंटरव्यू में तो भी आपके जो सिलेक्शन के चांस है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे। तो ये काफी अच्छा खासा मौका है बिकॉज यहाँ पर ए ग्रेड जॉब आपको मिल रही है। आप यहाँ पे दिखा दूं जॉब का नाम क्या है, यह है officer, post of officer grade A, that is assistant manager. आपको मैनेज करना होगा इनके डिपार्टमेंट के अंदर। तो अलग-अलग department like general stream, general assistant manager होते हैं, लीगल स्ट्रीम के होते हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के असिस्टेंट मैनेजर होते हैं, रिसर्च स्ट्रीम के होते हैं। तो अलग-अलग फील्ड में यहाँ पर इनको रिक्वायर्ड है असिस्टेंट मैनेजर की। अब यहाँ पर सबसे अच्छी बात यह है कि जब अगर एक बार आप असिस्टेंट मैनेजर लग जाते हो, अगर आपको इनका, इन, अगर आप मतलब रेगुलर काम करते रहते हो तो फिर धीरे-धीरे आपकी प्रमोशन भी हो जाती है। असिस्टेंट मैनेजर से आप मैनेजर बन जाते हो, फिर उससे जब आप ज्यादा एक्सपीरियंस हो जाते हो, दस साल पंद्रह साल बीस साल हो जाते हो, फिर आप मैनेजर से जनरल मैनेजर तक की पोस्ट पर पहुंच जाते हो। तो ये काफी अच्छा, अच्छा मौका है आपके पास इस बार। अब गाइस मैं आपको आगे लेके चलता हूँ, बता दूं कि एज लिमिट क्या रहने वाली है। यहाँ पर गाइस जो एज लिमिट रहेगी आपकी दैट विल बी कि आपकी जो मैक्सिमम एज है वो तीस साल से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। लेकिन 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 सुनो सुनो सुनो, यहाँ पर एज रिलैक्सेशन दिया गया है, पांच साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा एस सी एस टी कैटेगरी को, तीन साल का मिलेगा आपको ओबीसी वाले बच्चों को, और जो नॉन क्रीमी लेयर्स के हैं उनको ही मिलेगा। ठीक है, अगर आप एक जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट हो तो फिर आपके लिए तीस साल की एज है। लेकिन आप देख लेना कि आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो एक जनवरी 1992 के बाद आप जो है वो पैदा हो, उससे पहले के ना हो। मतलब कहने का कि अगर किसी का 1991 है तो वो अप्लाई नहीं कर सकता, 1992 है एक जनवरी से ही, तो आप अप्लाई कर सकते हो। 1992 में कोई सा भी मंथ हो आपका, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, दिसंबर तक 1992 हो, 1992 होना चाहिए बस, वो है, या उसके बाद वाले बच्चे हो 1993 वाले हो या इस तरीके से हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। तो ये मैंने बता दिया आपको। अब इसके लिए मैसेज मत करना मुझे कि सर मेरी डेट ऑफ बर्थ ये, आप मुझे बताओ कि क्या मैं एलिजिबल हूँ। हालाँकि इतना तो ध्यान दे लो खुद से। यहाँ पर क्या है, रिलैक्सेशन आपको मिलेगा टेन ईयर्स का अगर आप पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से हो, थर्टीन ईयर्स का मिलेगा अगर आप पीडब्ल्यूडी हो और ओबीसी से हो, और फिफ्टीन ईयर्स का मिल जाएगा अगर आप पीडब्ल्यूडी हो और एससी एसटी कैटेगरी के हो। रिलैक्सेशन मिल जाएगा पांच साल का अगर आप एक एक्स सर्विस मैन रहे हो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में। और बस यही था इसमें एज रिलैक्सेशन का। इसके अलावा गाइस मैं बता दूं उसके आगे कि अब आपका जो मोड ऑफ सिलेक्शन है वो क्या रहने वाला है। तो मैंने आपको बता दिया है कि तीन फेज में आपका सिलेक्शन होगा, phase one, phase two and interview. तो जो फेज वन का एग्जाम होगा आप यहाँ पे देख सकते हैं, ऑनलाइन एग्जाम होगा, साफ साफ लिखा हुआ ऑनलाइन स्क्रीनिंग एग्जामिनेशन होगा। टू पेपर रहेंगे इसमें, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेंगे एमसीक्यू फॉर्मेट में, हंड्रेड मार्क्स का होगा। डेट बता दी बट डेट आगे बढ़ जाएगी क्योंकि अभी कोरोना की वजह से एग्जाम नहीं हो सकता, तो हंड्रेड परसेंट डेट आगे बढ़ेगी। PAPER 1 जो है वो ऑल स्ट्रीम को देना है। यहाँ पर तीन चीजें पूछी जाएंगी आपसे, like general awareness including some question related to financial sector of easy to moderate level, English language के क्वेश्चन होंगे, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के होंगे, टेस्ट ऑफ रीजनिंग होगा। तो गाइज यहाँ पर आपको एक तरीके से चार सेक्शन हो गए आपके, एक आपका जनरल अवेयरनेस हो गया, आपका इंग्लिश हो गया, इंग्लिश के अलावा आपका रीजनिंग हो गया, इसके बाद क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड हो गया। तो टोटल चार सेक्शन हो जाएंगे। सिक्सटी मिनट का पेपर होगा, हंड्रेड क्वेश्चन, मैक्सिमम मार्क्स जो है वो हंड्रेड होंगे, और जो कट ऑफ रहेगी इसकी थर्टी मार्क्स की जो है इसकी कट ऑफ मानी जाएगी। इसके बाद गाइज मैं बता दूं, जो ये आपका PAPER 1 हो गया। अब PAPER 2 की बात कर लेते हैं हम लोग। अच्छा, अगर जो स्टूडेंट्स प्रिपरेशन करना चाहते हैं, अगर मुझसे पढ़ना चाहते हैं आप, तो, तो आप लोग गलत सेक्शन है, मैं, आप मुझसे पढ़ सकते हैं। इसके लिए मैं आपको complete video lectures, mock test और पीडीएफ सब कुछ ही प्रोवाइड करवा दूंगा कंप्लीटली। आपको यहाँ पर सब, हाँ, मतलब हर तरीके से यहाँ पर जो सोल्यूशन है वो मिल जाएगा। मॉक टेस्ट भी मिल जाएंगे, आप ऑनलाइन प्रैक्टिस भी कर सकते हो। इसके लिए आपको ऐप इंस्टॉल करनी पड़ेगी, मैं आपको बता दूंगा। आप मुझे double eight zero two nine one nine eight zero three आप मुझे इस पर मैसेज कर देना व्हाट्सएप पे कि अगर आप, आ, SEBI के लिए फॉर्म फिल किया है और अगर आप पढ़ना चाहते हो तो आप इस नंबर पे मैसेज कर देना, मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगा। उस ऐप को इंस्टॉल करके आप इसमें अपनी स्टडी जो है स्टार्ट कर सकते हो, और मैं तब तक हेल्प करूंगा जब तक कि आपका एग्जाम नहीं हो जाता। PAPER 2 की अगर हम बात करें तो PAPER 2 की दो स्ट्रीम रहेंगी, एक जनरल स्ट्रीम रहेगी और एक लीगल स्ट्रीम और रिसर्च स्ट्रीम, तीन स्ट्रीम रहेंगी अलग अलग। जनरल स्ट्रीम की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपके ये, ये वाले टॉपिक पूछे जाएंगे, that is commerce, accountancy, management, finance, costing, companies account and economics. तो जो भी आपने पोस्ट ग्रेजुएशन में पढ़ाई कर रखी है वो पूछी जाएगी। हंड्रेड मार्क्स का पेपर होगा, फोर्टी मिनट्स की ड्यूरेशन, फोर्टी मार्क्स की जो कट ऑफ रहेगी, फोर्टी मार्क्स की कट ऑफ का वेटेज रहेगा। लीगल स्ट्रीम का रहेगा उनके, अ, लॉ वाला, और रिसर्च का रहेगा रिसर्च वाला, like economics, econometrics, statistics, finance, commerce, इस तरीके से इसकी फोर्टी परसेंट की वेटेज रहेगी। तो ये, ये आपका जो है PAPER 2 का सिलेबस रहेगा।
आप कहेंगे, आप डिमांड करेंगे तो मैं PAPER 2 के लिए भी आपके लिए नोट्स प्रोवाइड कर दूंगा, वो उसका बस चार्जेस लगेगा, ऐसा नहीं कि फ्री में हो जाएंगे। तो आप बताएंगे तो मैं उसके लिए नोट्स प्रिपेयर कर दूंगा according to exam targeted based. और ये आपका PAPER 2 का सिलेबस है। अब यहाँ पर पेपर, अ, जो आपका फेज 2 होगा वो आपका ऑनलाइन एग्जाम होगा, लेकिन ऑनलाइन एग्जाम में आपका डिस्क्रिप्टिव होगा, मतलब आपको टाइप करना होगा कंप्यूटर पे बैठ करके, लैपटॉप, अ, कंप्यूटर पे बैठ करके। PAPER 1 जो होगा ऑल स्ट्रीम को देना होगा, जिसमें आपको इंग्लिश में आपकी ड्राफ्टिंग स्किल, जो कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन स्किल्स है उनको चेक किया जाएगा। इसके अलावा कुछ जनरल क्वेश्चंस पूछे जाएंगे जो कि आपके होते हैं, ये वाले जो आपकी स्ट्रीम वाले क्वेश्चंस है वो। फिर PAPER 2 का लीगल वाला, रिसर्च स्ट्रीम वाला, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वाला, जो स्टूडेंट्स जिस कैटेगरी के हैं उसके अकॉर्डिंग वो वाले क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके अलावा गाइज ये दो होने के बाद फिर आपको इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाएगा और जो इंटरव्यू की वेटेज रहेगी वो 15% की रहेगी। देखो साफ साफ लिखा हुआ है कि जो आपका रिटर्न होगा उसके 85% की वेटेज रहेगी, इंटरव्यू की रहेगी 15% की वेटेज। तो कोई अंदर से घोटाला नहीं होने वाला है। जो बच्चे पढ़ के जाएंगे, मेहनत करेंगे, अच्छे मार्क्स लेके आएंगे, उनके यहाँ पर सिलेक्शन होने के चांस बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। और सर्विस कंडीशन जो है आपको मैं बता दूं कि यहाँ पर प्रोबेशन पीरियड पे रखा जाएगा आपको 2 साल के लिए। मतलब होता है ना कि एक तरीके से आप स्टार्टिंग में प्रोबेशन पीरियड में रहते हो, वो हर जगह हर गवर्नमेंट सेक्टर में ऐसे ही होता है। स्टार्टिंग में आप 2 साल तक प्रोबेशन में रहते हो, फिर आपको वो परमानेंट कर देते हैं। मतलब परमानेंट तो आप स्टार्टिंग से ही रहोगे, लेकिन वो होता है ना कि एक ट्रेनिंग पीरियड पे रहते हो जिसमें आपको नई नई चीजें सिखाई जाती हैं, आपकी ट्रेनिंग चलती रहती है टाइम टू टाइम, वो वाला। फिर पे स्केल जो है काफी अच्छा खासा मैं बता दूं कि 1,15,000 का पे स्केल रहेगा पर मंथ का विदाउट एकोमोडेशन। और अगर आप एकोमोडेशन लेते हो तो 80,500 रहेगा आपका। अकोमोडेशन का मतलब है कि अगर आप अपने उनसे फ्लैट वगैरह ले लिया रहने के लिए, कुछ अदर अलाउंसेज वगैरह ले लिया, वो सब। बेनिफिट की अगर हम बात करें तो बहुत अदर बेनिफिट्स बहुत सारे मिल रहे हैं आपको। एजुकेशन अलाउंस मिलेगा, financial dailies, book grant, by brief case, conveyance expense, house cleaning, house, बहुत सारे जो SEBI आप एक तरीके से एक बहुत अच्छी ऑर्गेनाइजेशन है, इंडिया की रेप्यूटेड ऑर्गेनाइजेशन जैसे कि आरबीआई है, वैसे SEBI है अपनी फील्ड में, तो बहुत अच्छा खासा यहाँ पर। और अकोमोडेशन भी आपको मिल जाएगा, रहने के लिए फ्लैट वगैरह दे देंगे ये, अगर सब्जेक्ट टू अवेलेबिलिटी मतलब अवेलेबल रहेगा तो वो डेफिनेटली आपको यहाँ पर मिल जाएगा। सबसे अच्छी बात गाइज ये है कि यहाँ पर जो एग्जामिनेशन सेंटर है वो हर स्टेट में है। आप यहाँ पर देखेंगे जो एग्जामिनेशन सेंटर है that is for, for phase 1, जो आपका प्रिलिमिनरी एग्जाम होगा, यहाँ पर स्टेट मेंशन है, आप देखते हैं यहाँ पे स्टेट मेंशन है ये वाले। और मैं दिखा दूं हर स्टेट में, मतलब इंडिया के हर स्टेट में एग्जाम कंडक्ट होने वाले हैं, तो घबराने की जरूरत नहीं है। बिहार, चंडीगढ़, छत्तीसगढ़, दिल्ली, गोवा, मतलब आप, आप देखो उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, हर जगह, हर स्टेट में, हर जगह, हर स्टेट में एग्जाम जो है इसका कंडक्ट होगा। तो कोई घबराने की बात नहीं, because SEBI all over India ही काम करती है, ऐसा नहीं कि सिर्फ मुंबई में ही है, ऑल ओवर इंडिया काम करती है। फेज 1 निकलने के बाद फेज 2 का जो एग्जाम होगा वो भी ऑनलाइन एग्जाम होगा, उसके लिए भी अलग अलग सिटी मेंशन कर दी है। तो बहुत सारी सिटी है, all over India exam conduct होगा, ऐसा नहीं कि फेज 2 का एग्जाम भी केवल दिल्ली या मुंबई में होगा, ऑल ओवर इंडिया एग्जाम आपका कंडक्ट किया जाएगा।
इसके बाद गाइज मैं आपको बता दूं कि जो फीस रहेगी अनरिजर्व कैटेगरी ओबीसी की हज़ार रुपये रहेगी और एससी एसटी की सौ रुपये फीस रहेगी इंटीमेशन चार्जेस के साथ। तो ये आपका फी पे कर सकते हैं आप लोग। इसके अलावा गाइज यहाँ पर आपका लिखा हुआ है ये पीडब्ल्यूडी वाले बच्चों के लिए जो पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से स्टूडेंट्स आते हैं। अप्लाई कैसे करना है मैं वो भी बता दूंगा आपको अभी। अप्लाई अप्लाई आपको ऑनलाइन ही करना है, ये मैं दिखा देता हूँ वेबसाइट पर जाकर के। This is the official website of SEBI. जब आप यहाँ पे आएंगे मैं इसका लिंक दे दूंगा। ऑनलाइन एप्लीकेशन लिंक यहाँ पर दिया हुआ है, आप इस पर जब क्लिक करेंगे तो जब आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप इस वाली वेबसाइट पर आ जाएंगे। यहाँ पे आपको simply click for new registration करना है। उसके बाद आपको फॉर्म फिलिंग करनी है, जो भी आपका नाम वाम पूछा जाएगा। तो इस तरीके से जो है यहाँ पर आपको फॉर्म फिलिंग करनी पड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पे आप कंप्लीटली आपको ऑनलाइन फॉर्म फिल करना है, कहीं जाना नहीं है आपको, सिंपली ऑनलाइन फॉर्म फिलिंग यहाँ पे होने वाली है। इसके अलावा गाइस यहाँ पे देखो साफ साफ लिखा हुआ है कि किसी को पैसे देने की जरूरत नहीं है। अगर आपको कोई पैसे मांगता है कि मैं आपकी जॉब सिक्योर करा देंगे तो ऐसे काम बिल्कुल मत करना, प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है। कोई दूसरा पर्सन पैसे मांगता है तो बिल्कुल ही मत करना, वाइट तरीके से काम होगा, एग्जाम दो। ये सिलेबस आपका मेंशन है, सिलेबस डिटेल में गिवन है, इस पीडीएफ का लिंक भी मैं दे दूंगा। यहाँ पर कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी है, मैनेजमेंट है। अब जो भी आपके यहाँ पर टॉपिक्स हैं, ये टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं अच्छे से, ताकि जो आपका रिटन एग्जाम है वो अच्छा जाए। मैनेजमेंट है, फाइनेंस है, जनरल टॉपिक्स हैं, कॉस्टिंग है, ठीक है, कंपनीज एक्ट है, इकोनॉमिक्स है। तो अगर आप चाहते हैं कि अगर आप जनरल पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो, अगर आप, अगर आप PAPER 2 के नोट्स चाहते हैं तो इसको नोट्स अवेलेबल हो जाएंगे, मैं आपके, आपको इसके लिए नोट्स अवेलेबल करवा दूंगा। पर वो डिपेंड करता है कि कितने बच्चे डिमांड करते हैं। अगर एक दो बच्चे ही मांगेंगे तो फिर मैं क्या बनाऊंगा नोट्स, अगर बहुत सारे स्टूडेंट्स मांगते हैं तो फिर मैं इसके लिए नोट्स प्रिपेयर कर दूंगा। टाइम लगेगा थोड़ा प्रिपेयर करने में, लेकिन completely exam targeted with MCQs मैं आपको इसके लिए नोट्स प्रिपेयर करवा दूंगा। इसके अलावा जो स्टूडेंट्स हैं लाइक, uh, इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट से है तो उनका सिलेबस भी गिवन है, अगर आप रिसर्च डिपार्टमेंट से है तो उनका सिलेबस भी गिवन है, मतलब सभी का सिलेबस गिवन है। और जो पेपर होगा वो हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में होगा। मैं बता दूं दोबारा, पेपर दोनों मीडियम में होने वाला है, तो काफी अच्छी बात है क्योंकि आप दोनों ही मीडियम से इस एग्जाम को कंडक्ट दे सकते हैं, ठीक है। आई होप जो चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी। फिर भी कोई डाउट रहता है तो आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना, मैं आपको रिप्लाई करके हेल्प कर दूंगा। काफी अच्छा मौका है मेरे अकॉर्डिंग, आपको यहाँ पर डेफिनेटली अप्लाई करना चाहिए बिकॉज ओनली पोस्ट ग्रेजुएशन के बेस पे अगर जॉब निकलती है तो अप्लाई करना चाहिए। मेरे दो फ्रेंड्स का हुआ है ओनली पोस्ट ग्रेजुएशन के बेस पे, दोनों का जो, अ, सिलेक्शन हुआ वो बैंक में हुआ है, एक बैंक ऑफ इंडिया में हुआ है एक का, और आई थिंक एक, एक बैंक ऑफ बड़ौदा में हुआ है। ओनली पोस्ट ग्रेजुएशन के बेस पे ऐसी पोस्ट निकली थी, अप्लाई कर दिया, एग्जाम हुआ, पास कर गए, दोनों का सिलेक्शन हो गया। एक का मुंबई में सिलेक्शन हुआ है और एक आई थिंक नोएडा के साइड में कहीं पर। तो दोनों आप आपके लिए भी अच्छा मौका है, ओनली पोस्ट ग्रेजुएशन के बेस पर आपका लग अच्छा हुआ, एग्जाम निकल गया, तो गाइस बहुत अच्छा चांस है, आपकी जो जॉब है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में लग जाएगी और काफी अच्छी खासी सैलरी भी मिलने वाली है। मोटिवेट रहें, अप्लाई करें और पढ़ना स्टार्ट करें। गाइस इस वीडियो लेक्चर में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Till then keep watching UGC NET mentor. Thank you so much.